येति या himमानव एक बार फिर सुर्खियों में है। भारतीय सेना ने दावा किया है कि उसकी पर्वतारोही टीम ने नेपाल में मकालू बेस कैंप के पास येति के पैरों के निशान देखे हैं। हिमालय की गोद में him manav या येति देखने का ये कोई पहला दावा नहीं है। पिछली एक सदी में कई बार ऐसे दावे किए गए हैं। येति या him manav का किस्सा बहुत पुराना है। वैसे आपने येति के पांवों के निशान देखे हों या नहीं, आप him manav की कल्पना बड़ी आसानी से कर सकते हैं। उसे देखें तो पहचान भी सकते हैं। बहुत सी फ़िल्मों, टीवी सीरीज और वीडियो गेम में येति के किरदार देखने को मिलते हैं। इनमें डॉक्टर हू, टिनटिन और मॉन्स्टर इंक सबसे मशहूर हैं। किस्से कहानियों का किरदार येति एक विशाल झबरे बालों वाला जीव है जो इंसान, भालू और बंदर का मिला-जुला रूप है। इसके बड़े-बड़े पैर से लेकर बड़े डरावने दांत होने की कल्पना की जाती है। माना जाता है कि येति अक्सर हिमालय में बर्फ से ढके इलाकों में अकेला घूमता है। सवाल यह है कि अक्सर जिस येति के होने के सबूत के दावे किए जाते हैं, क्या वो हकीकत में होता है या फिर वो सिर्फ कल्पना है। पिछले कुछ दशकों में वैज्ञानिक तजुर्बों के जरिए येति की हकीकत को सही साबित करने से लेकर उसे झुठलाने तक की दोनों तरफ से कोशिशें हुई हैं, पर जिसका यकीन जैसा हो वो उसी हिसाब से रिसर्च पर भरोसा करता है। वैसे वैज्ञानिकों का मानना है कि येति या him manav सिर्फ एक कल्पना है। हिमालय के येति की तरह पश्चिमी देशों में बिगफुट या स्क्वैश जैसे विशालकाय बंदर मानव के किस्से मशहूर हैं। येति हिमालय की लोक कथाओं की उपज है। ये पहाड़ी किस्सों का बहुत पुराना किरदार है। खासतौर पर नेपाल के पहाड़ी इलाकों में रहने वाले शेरपा के जीवन का ये अटूट हिस्सा है। नेपाल के शिव ढकाल ने येति के बारे में बारह लोक कथाओं को अपनी किताब folk tales of Sherpa and Yeti में इकट्ठा किया है। इन सभी कहानियों में येति को खतरनाक बताया गया है। मसलन येति का विनाश नाम के किस्से में एक शेरपा कहर बरपाने वाले येति के झुंड से बदला लेता है। इस किस्से में शेरपा शराब पीकर आपस में झगड़ते हैं। ऐसा करके वो येति के झुंड को भी अपनी नकल करने के लिए उकसाते हैं। कहानी के मुताबिक इंसानों की नकल करके येति भी शराब पीकर आपस में लड़ने लगते हैं, लेकिन जल्दी ही उन्हें ये साजिश समझ में आ जाती है। इसके बाद येति लड़ना बंद करके हिमालय की ऊंची चोटियों में जाकर छिप जाते हैं ताकि एक दिन वे इंसानों से बदला ले सकें।
शेरपाओं में लोकप्रिय एक और कहानी में येति या हिममानव एक लड़की से बलात्कार करता है, जिसके बाद उस लड़की की तबीयत बहुत खराब हो जाती है। एक और कहानी में येति को सूरज चढ़ने के साथ साथ विशाल और बलवान होने वाला जीव बताया गया है, जबकि उसे देखने वाले इंसान घबरा जाते हैं, अपनी ताकत खो बैठते हैं और बेहोश हो जाते हैं। इन पहाड़ी किस्सों से स्थानीय लोग अपने बच्चों को नैतिकता का पाठ पढ़ाते हैं, जंगली जानवरों से होने वाले खतरों के बारे में उन्हें तैयार करते हैं। जब पश्चिमी देशों के लोग हिमालय की सैर को जाने लगे तो ये लोक कथाओं का किरदार येति और बड़ा और सनसनीखेज होता गया। ब्रिटेन के राजनेता और अन्वेषक चार्ल्स होवर्ड बरी कुछ लोगों को लेकर माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई पर गए। रास्ते में उन्होंने कुछ विशाल पैरों के निशान देखे। उन्होंने एक पत्रकार को ये बात बताई। हेनरी न्यूमन नाम के पत्रकार ने एक बड़ी रिपोर्ट लिखी और उसके बाद पश्चिमी दुनिया में काल्पनिक येति और भी मशहूर हो गया। 1950 का दशक आते आते बहुत से पश्चिमी सैलानी हिमालय में येति देखने की उम्मीद में आने लगे। हॉलीवुड स्टार जेम्स स्टीवर्ट ने तो येति की एक उंगली को पाने का भी दावा किया। हालाँकि 2011 में डीएनए टेस्ट में वो उंगली किसी इंसान की निकली। इसके बाद से हम कई बार येति के पैरों के निशान, अजीब सी तस्वीरें और यहाँ तक कि येति देखने वालों के चश्मदीद गवाहों के दावों से भी दो चार हो चुके हैं। कुछ लोगों ने तो येति की खोपड़ी तक पाने का दावा किया। किसी को येति के बाल मिले, किसी को उसकी हड्डियों के टुकड़े, लेकिन जाँच में ये सभी किसी और जीव के अंग पाए गए, कभी भालू, कभी हिरन तो कभी बंदर। किसी ठोस सबूत के बगैर भी येति या हिम मानव का किस्सा बार बार सुनाया जाता रहा है। येति आज एक ऐसा किरदार बन गया है जिसके धरती पर होने की संभावना न के बराबर है, पर लोगों का यकीन बढ़ता ही जा रहा है। अब भारतीय सेना ने कुछ तस्वीरों के हवाले से येति के पांव के निशान होने का दावा किया है, लेकिन ब्रिटिश पर्वतारोही रीनहोल्ड मेसनर को येति देखने का सबसे बड़ा दावेदार कहा जा सकता है। मेसनर ने कई बार येति देखने का दावा किया। मेसनर का कहना है कि उन्होंने पहली बार 1980 के दशक में हिमालय की गोद में उस जीव को देखा जिसे लोग येति समझते हैं। मेसनर का कहना है कि येति कोई और जानवर नहीं बल्कि एक बड़ा भालू है। मेसनर का कहना है कि येति के पैरों के जो भी निशान दिखे हैं असल में वो भालू के पैरों के निशान हैं। मेसनर का मानना है कि येति को इंसान जैसा कोई जीव समझना नादानी है। मेसनर कहते हैं कि लोग काल्पनिक कहानियां पसंद करते हैं, वो हकीकत का सामना नहीं करना चाहते। उन्हें लगता है कि निएंडरथल मानव की तरह येति भी इंसान का कोई कुदरती रिश्तेदार है, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। 2014 में मेसनर के दावे को कुछ वैज्ञानिकों ने रिसर्च की बुनियाद पर सही पाया। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर ब्रायन साइक्स ने येति के अंगों के कुछ नमूनों की पड़ताल करने की ठानी। ब्रायन और उनकी टीम ने बालों, हड्डियों के डीएनए की पड़ताल करने के बाद उसकी तुलना दूसरे जीवों से की। ब्रायन साइक्स और उनकी टीम ने पाया कि लद्दाख और भूटान से मिले दो सैंपल ठंडे वातावरण में रहने वाले भालुओं से मिलते जुलते हैं। वैज्ञानिक कई बार कह चुके हैं कि येति या हिममानव जैसा कोई जीव नहीं होता। इसके बावजूद लोगों को लगता है कि इंसान की कोई नस्ल है जो छिपकर हिमालय की गुफाओं में रहती है। येति या हिममानव जैसे विशाल जीव का लंबे वक्त तक छुप कर रहना नामुमकिन है। बोनोबोस या ओरांगुटान की कम आबादी भले हो, लेकिन वो दिखाई तो देती है। ऐसे जीवों को खाने पीने के लिए आखिर बाहर तो निकलना ही होगा। वे कब तक छुप कर रह सकते हैं? हिमालय में इंसान जैसे जीव के रहने की राह में कुदरत सबसे बड़ी चुनौती है। इतनी ठंड में इंसान बहुत लंबे समय तक नहीं रह सकता। येति के नाम पर ताजिकिस्तान और किर्गिस्तान के गांवों में एक शख्स को उसका जानकार घोषित कर दिया जाता है। वो आने वाले सैलानियों को येति के गढ़े हुए किस्से सुनाता है और उन्हें दूर दूर बर्फीली पहाड़ियों में ले जाता है और ऐसा करके ये लोग काफ़ी पैसे कमाते हैं। कुल मिलाकर कहें तो येति या हिममानव के होने के पक्के सबूत अब तक नहीं मिले हैं, लेकिन बहुत से लोगों को लगता है कि हिमालय की गोद में येति छुपा हुआ है। यही वजह है कि उसके किस्से सुने और सुनाए जाते रहेंगे।